नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे CGTET 2022 जिसका एग्जाम 18 सितंबर 2022 को हुआ था, उसमें पूछे गए बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के प्रश्नों के बारे में। पहला प्रश्न है, नैतिक विकास को परिभाषित करने वाले मनोवैज्ञानिक। ऑप्शन है पैलव, मैकडूगल, पियाजे या उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि नैतिक विकास को परिभाषित करने वाले मनोवैज्ञानिक है लॉरेंस कोहलबर्ग। अगला प्रश्न है, एनी सुलिवन जिन्होंने हेलेन केलर के ट्यूटर के रूप में कार्य किया, किससे पीड़ित थी? ऑप्शन है हड्डी रोग विकलांगता, भाषाई दोष मंदता, मानसिक मंदता या दृश्य हानि। तो इसका सही आंसर है वह है ऑप्शन डी, दृश्य हानि। एनी सुलिवन जिन्होंने हेलेन केलर के ट्यूटर के रूप में कार्य किया, दृश्य हानि से पीड़ित थी। पियाजे के सिद्धांत में एक प्रक्रिया जो धारणाओं और अनुभव के बीच, पुराने और नए के बीच संतुलन बनाने वाली क्रिया को जाना जाता है। ऑप्शन है आत्मसातीकरण, समंजन, ज्ञान भंग, अशांति या संतुलन। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, संतुलन। पियाजे के सिद्धांत में एक प्रक्रिया जो धारणाओं और अनुभव के बीच, पुराने और नए के बीच संतुलन बनाने वाली क्रिया को जाना जाता है संतुलन के रूप में। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की दूसरी अवस्था है। ऑप्शन है संवेदी प्रेरक अवस्था काल, औपचारिक संक्रिया काल, प्राग संक्रिया काल या मूर्त संक्रिया काल। तो पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास के चार अवस्था है। पहला है संवेदी प्रेरक अवस्था काल, जिसे सेंसरी मोटर स्टेज भी कहते हैं। दूसरा है प्राग संक्रिया काल, जिसे प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। तीसरा है मूर्त संक्रिया काल, जिसे कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। और चौथा है औपचारिक संक्रिया काल, जिसे फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। अब प्रश्न पूछा है पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की दूसरी अवस्था है, तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, प्राक संक्रिया काल, प्री ऑपरेशनल स्टेज। विशेष शिक्षा के सिद्धांत में शामिल है। ऑप्शन है प्रतिबंधात्मक वातावरण, माता पिता की न्यूनतम भागीदारी एवं सहभागिता, गैर भेदभावपूर्ण पहचान और मूल्यांकन या सार्वजनिक शिक्षा पर रोक। दिए गए ऑप्शन में विशेष शिक्षा के सिद्धांत में शामिल है वह है ऑप्शन सी, गैर भेदभावपूर्ण पहचान और मूल्यांकन। दो से आठ वर्ष की आयु के बच्चों के लिए विकास के पैटर्न में मोटर, सामाजिक, भावनात्मक, संवेगात्मक के साथ शामिल है। ऑप्शन है अनुकूलन क्षमता या कौशल, संप्रेषण क्षमता या कौशल, भाषाई क्षमता या कौशल या लेखन क्षमता या कौशल। इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, भाषाई क्षमता या कौशल। दो से आठ वर्ष के आयु के बच्चों के लिए विकास के पैटर्न में मोटर, सामाजिक, भावनात्मक, संवेगात्मक के साथ शामिल है भाषाई क्षमता या कौशल।
शिक्षा का अधिकार 2009 के अनुसार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाना चाहिए। ऑप्शन है व्यावसायिक प्रशिक्षण केंद्रों में जो उन्हें जीवन कौशल के लिए तैयार करेंगे, आवश्यक सहायता प्रदान करते हुए घर पर उनके माता-पिता और देखभाल करने वालों के साथ, उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करने के प्रावधानों के साथ समावेशी शिक्षा व्यवस्था में या विशेष रूप से उनके लिए बनाए गए विशेष स्कूलों में। तो दिए गए ऑप्शन में शिक्षा का अधिकार 2009 के अनुसार विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को पढ़ाना चाहिए, वो है ऑप्शन सी, उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं को पूरा करने के प्रावधानों के साथ समावेशी शिक्षा व्यवस्था में। किस प्रकार का मूल्यांकन विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान करता है? ऑप्शन है प्लेसमेंट, योगात्मक, निरंतर या डायग्नोस्टिक निदान। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, डायग्नोस्टिक निदान। डायग्नोस्टिक प्रकार का मूल्यांकन विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान करता है। निम्नलिखित में से किसने अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित नहीं किया है? ऑप्शन है थॉर्नडाइक, स्किनर, कोहलर या बी एस ब्लूम। इसका सही आंसर है option D, B S Bloom. बाकी तीनों ही ऑप्शन थॉर्नडाइक, स्किनर और कोहलर, इन तीनों ने अधिगम का सिद्धांत प्रतिपादित किया है। B S Bloom, B S Bloom शिक्षा के अंतर्गत सीखने के उद्देश्यों के वर्गीकरण से संबंधित है। मोटर विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती है, फिर भी मोटर विकास का क्रम खाली स्थान से खाली स्थान होता है। ऑप्शन है समीपस्थ, शीर्षपुच्छक, सकल मोटर विकास, ठीक मोटर विकास, ठीक मोटर विकास, सकल मोटर विकास या शीर्षपुच्छक समीपस्थ। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, सकल मोटर विकास, ठीक मोटर विकास। मोटर विकास में व्यक्तिगत विभिन्नताएं होती है, फिर भी मोटर विकास का क्रम सकल मोटर विकास से ठीक मोटर विकास होता है। एक कार्य के दौरान मनीषा स्वयं से इस बारे में बात कर रही है कि वह किस प्रकार कार्य को आगे बढ़ा सकती है। भाषा और विकास पर लेव वाइगोत्स्की के अनुसार इस प्रकार का निजी भाषण किसका संकेत है? ऑप्शन है स्वनियमन, आत्मकेंद्रिता, मनोवैज्ञानिक विकार या संज्ञानात्मक अपरिपक्वता। इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, स्वनियमन, सेल्फ रेगुलेशन। विशेष कठिनाइयों, मानसिक स्वास्थ्य के मुद्दों, विशेष अक्षमताओं, शारीरिक या विकासात्मक वाले विद्यार्थियों की शिक्षा पद्धति और अभ्यास का वर्णन करने के लिए सामान्यतः किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है एकीकृत शिक्षा, विकलांगों के लिए शिक्षा, समावेशी शिक्षा या विशेष शिक्षा। इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, विशेष शिक्षा, स्पेशल एजुकेशन।
यह कहा जाता है कि विकास एक कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है। इसे निम्नलिखित में से किसके द्वारा परिभाषित करती है? ऑप्शन है अंतःक्रिया का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, अंत संबंध का सिद्धांत या एकीकरण का सिद्धांत। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, निरंतरता का सिद्धांत। व्यक्तित्व को मापने की विधि थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट TAT है। ऑप्शन है व्यक्तिनिष्ठ तकनीक, वस्तुनिष्ठ तकनीक, प्रक्षेपण तकनीक या प्रयोगात्मक तकनीक। दिए गए ऑप्शन में व्यक्तित्व को मापने की विधि थीमेटिक अपरसेप्शन टेस्ट TAT है, वह है ऑप्शन सी प्रक्षेपण तकनीक। इसे मार्गन एवं मरे द्वारा विकसित किया गया है। विकास के निम्नलिखित सिद्धांतों में से कौन सा सिद्धांत गलत है? ऑप्शन है विकास में व्यक्तिगत विभिन्नता होती है, विकास संयोग का परिणाम होता है, यह एक सतत प्रक्रिया है या यह अनुमानित है। तो दिए गए ऑप्शन में विकास के सिद्धांतों में से सिद्धांत गलत है, वह है ऑप्शन बी विकास संयोग का परिणाम होता है, ये गलत है। बाकी तीनों ऑप्शन विकास में व्यक्तिगत विभिन्नता होती है, यह एक सतत प्रक्रिया है और यह अनुमानित है, ये तीनों ही विकास के सिद्धांतों में सिद्धांत सही है। विकास का अर्थ है, ऑप्शन है परिवर्तनों की प्रगतिशील श्रृंखला, अभिप्रेरणा के परिणाम स्वरूप परिवर्तनों की प्रगतिशील श्रृंखला, अभिप्रेरणा और अनुभव के परिणाम स्वरूप परिवर्तनों की प्रगतिशील श्रृंखला या परिपक्वता और अनुभव के परिणाम स्वरूप परिवर्तनों की श्रृंखला। तो दिए गए ऑप्शन में विकास का अर्थ है वह ऑप्शन डी परिपक्वता और अनुभव के परिणाम स्वरूप परिवर्तनों की श्रृंखला। विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति निम्नलिखित में से किस अवस्था से संबंधित है? ऑप्शन है बाल्यावस्था, शैशवावस्था, पूर्व किशोरावस्था या मध्य किशोरावस्था। सही आंसर है ऑप्शन सी पूर्व किशोरावस्था। विद्रोह की भावना की प्रवृत्ति पूर्व किशोरावस्था से संबंधित है। विकास की किस अवधि को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा जाता है? ऑप्शन है किशोरावस्था, बाल्यावस्था, वयस्कावस्था या शैशवावस्था। सही आंसर है ऑप्शन ए किशोरावस्था। विकास की किशोरावस्था अवधि को अत्यधिक दबाव और तनाव का काल कहा जाता है। स्मृति स्तर और समझ स्तर के शिक्षण मॉडल के सिंटैक्स में कौन सा चरण प्रमुख है? ऑप्शन है योजना, अन्वेषण, सामान्यकरण या प्रस्तुतिकरण। सही आंसर है ऑप्शन बी अन्वेषण। स्मृति स्तर और समझ स्तर के शिक्षण मॉडल के सिंटैक्स में अन्वेषण चरण प्रमुख है। निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहलाता है? ऑप्शन है स्फूर्त अनुकूलन सिद्धांत, उद्दीपन प्रतिक्रिया सिद्धांत, क्लासिकल कंडीशनिंग सिद्धांत या सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत। तो दिए गए ऑप्शन में पुनर्बलन का सिद्धांत भी कहलाता है, वह है ऑप्शन ए स्फूर्त अनुकूलन सिद्धांत।
भारतीय संविधान में 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को शामिल किया गया है। ऑप्शन है अनुच्छेद 26 में, अनुच्छेद 15 में, अनुच्छेद 45 में या अनुच्छेद 21 ए में। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन डी, अनुच्छेद 21 ए में। छियासवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा भारतीय संविधान में 6 से 14 वर्ष के आयु वर्ग के बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के अधिकार को शामिल किया गया है अनुच्छेद 21 ए में। पीयर रेटिंग से आप क्या समझते हैं? ऑप्शन है एक मूल्यांकन उपकरण जिसमें किसी व्यक्ति के कार्य का मूल्यांकन अन्य सदस्यों द्वारा किया जाता है, यह पीयर ग्रेडिंग के समान है, साथियों की रेटिंग कोई भी कर सकता है या कौशलों का एक कठिन मूल्यांकन। तो दिए गए ऑप्शन में पीयर रेटिंग से संबंधित है वह है ऑप्शन ए, एक मूल्यांकन उपकरण जिसमें किसी व्यक्ति के कार्य का मूल्यांकन अन्य सदस्यों द्वारा किया जाता है। विशेष शिक्षा में न केवल विकलांग छात्रों को शामिल किया गया है बल्कि इसमें निम्न भी शामिल है। ऑप्शन है प्रतिभाशाली छात्र, खेलों में उत्कृष्ट छात्र, मादक द्रव्य सेवन करने वाले छात्र या समाज के कमजोर वंचित वर्गों के छात्र। तो दिए गए ऑप्शन में इसका सही आंसर है वह है ऑप्शन ए, प्रतिभाशाली छात्र। विशेष शिक्षा में न केवल विकलांग छात्रों को शामिल किया गया है बल्कि इसमें प्रतिभाशाली छात्रों को भी शामिल किया गया है। एक छः से सात वर्ष का बच्चा दूसरों के दृष्टिकोण को स्वीकार नहीं कर पाता। ऑप्शन है क्योंकि वह बहुत छोटा है, क्योंकि वह आत्मकेंद्रित है, क्योंकि वह बुद्धिमान नहीं है या क्योंकि वह कल्पनाशील है। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, क्योंकि वह आत्मकेंद्रित है। एक छः से सात वर्ष का बच्चा दूसरों के दृष्टिकोण को स्वीकार नहीं कर पाता क्योंकि वह आत्मकेंद्रित है। बच्चा भौतिक और सामाजिक वास्तविकता की अवधारणाओं का निर्माण करना प्रारंभ कर देता है, यह विशेषता है। ऑप्शन है शारीरिक विकास, बौद्धिक विकास, संवेगात्मक विकास या सामाजिक विकास। इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बौद्धिक विकास। बच्चा भौतिक और सामाजिक वास्तविकता की अवधारणाओं का निर्माण करना प्रारंभ कर देता है, यह विशेषता है बौद्धिक विकास का। निम्नलिखित में से कौन सा बौद्धिक विकास का तत्व नहीं है? ऑप्शन है सृजनात्मकता, चिंतन, सहनशीलता या कल्पनाशीलता। तो दिए गए ऑप्शन में बौद्धिक विकास का तत्व नहीं है वो है ऑप्शन सी सहनशीलता। बाकी तीनों ऑप्शन सृजनात्मकता, चिंतन और कल्पनाशीलता, ये तीनों ही ऑप्शन बौद्धिक विकास का तत्व है। व्यक्तित्व के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो दिए गए ऑप्शन में व्यक्तित्व के संदर्भ में गलत कथन है वह है ऑप्शन डी, व्यक्तित्व केवल व्यक्ति के बाह्य रूप तक सीमित होता है, यह गलत है। बाकी तीनों ऑप्शन व्यक्तित्व अनूठा व विशिष्ट होता है, व्यक्तित्व अनुवांशिकता व वातावरण का संयुक्त उत्पाद है और व्यक्तित्व व्यक्ति के अवचेतन और अचेतन व्यवहार में फैला हुआ है। ये तीनों ही ऑप्शन सही है।
निम्नलिखित में से कौन एक बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक नहीं है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए साथी समूह। बाकी तीनों ही ऑप्शन स्वास्थ्य, संवेग और बुद्धि, ये तीनों ही एक बच्चे के सामाजिक विकास को प्रभावित करने वाला व्यक्तिगत कारक है। लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार एक कार्य संपादित करना व कुछ करना क्योंकि दूसरे उसे स्वीकार करते हैं नैतिकता के खाली स्थान चरण का प्रतिनिधित्व करता है। ऑप्शन है पारंपरिक, पोस्ट पारंपरिक, औपचारिक पारंपरिक या पूर्व पारंपरिक। तो इसका सही आंसर है वह है ऑप्शन ए पारंपरिक। लॉरेंस कोहलबर्ग के अनुसार एक कार्य संपादित करना व कुछ करना क्योंकि दूसरे उसे स्वीकार करते हैं नैतिकता के पारंपरिक चरण का प्रतिनिधित्व करता है। दिव्या को तीन पेन दिखाए गए और वह अवलोकन करती है कि पेन ए पेन बी से लंबा है और पेन बी पेन सी से लंबा है। जब दिव्या ने अनुमान लगाया कि ए सी से लंबा पेन है तो वह जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की कौन सी विशेषता प्रदर्शित कर रही है? ऑप्शन है क्रमबद्धता, संरक्षण, सकर्मक विचार या काल्पनिक निगमनात्मक तार्किकता। इसका सही आंसर है वह है ऑप्शन सी सकर्मक विचार। Thanks for watching. जय हिंद।